हेलो गाइस, मैं दुर्ग विजय पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं BHU पाठशाला के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। और आज हम सॉल्व करने वाले हैं 2011 के पेपर के मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चंस को। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना पहला क्वेश्चन, हमारा पहला क्वेश्चन है, एक क्लब में 108 सदस्य हैं जिसमें दो तिहाई पुरुष तथा बाकी महिलाएं हैं। नौ महिलाओं को छोड़कर शेष सभी सदस्य विवाहित हैं, तब विवाहित महिलाओं की संख्या क्या होगी? ठीक है, तो इसको करते हैं सॉल्व। हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वन है, बीए सोशल के पेपर में ये पूछा गया था। टोटल सदस्य कितने दिए हुए हैं? 108, ठीक है, और उसके दो तिहाई यानी दो तिहाई क्या है? पुरुष हैं, तो तीन त्रिके नौ कट जाएगा और तीन छक्का अठारह, छत्तीस आ गया, छत्तीस दूनी बहत्तर, तो कितने हो गए? बहत्तर ये मेल हो गए, ठीक है, आदमी हो गए। और महिलाएं कितनी हो जाएंगी तब? 108 में से माइनस कर देंगे तो आ जाएगा आठ में से दो हज़ार छः, तो से हज़ार तीन, यानी छत्तीस फीमेल्स यानी महिलाएं हो गई। उसमें से नौ महिलाओं को छोड़ दें, बाकी सब सदस्य विवाहित हैं, नौ महिलाओं को छोड़कर। तो इसमें क्या करेंगे हम, महिलाओं को, नौ महिलाओं को माइनस कर देंगे तो सोलह में से नौ हज़ार सात आ जाएगा और ये दो आ जाएगा आपका, यानी कि सत्ताईस महिलाएं विवाहित हैं। तो आपका आंसर यही सत्ताईस करेक्ट हो जाएगा। हमारे क्वेश्चन में कुछ ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। तो हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दिए हुए वृत्त में ए बी रेखा सोलह सेंटीमीटर तथा ओ सी छः सेंटीमीटर है, तो वृत्त व्यास बताएं। ठीक है, तो डायमीटर हमें पता करना है। तो हमें ए बी दिया हुआ है, ए बी कितना दिया हुआ है? सोलह दिया हुआ है। ठीक है, ऐसे करते हैं, ये सोलह दिया हुआ है और ये दिया हुआ है छः सेंटीमीटर। तो ये आ, आ, रेडियस ये कट कर रहा है इसको, तो आधा आधा पे, तो ये आठ हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा। ठीक है, तो हाइपोटेन्यूज का फार्मूला होता है एच स्क्वायर हाइपोटेन्यूज, यानी कि कर्ण बराबर कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ठीक है, तो यानी कि ये आपका परपेंडिकुलर और बेस का स्क्वायर हो गया। तो ये दिया हुआ है परपेंडिकुलर छः यानी छत्तीस प्लस आठ यानी चौंसठ, ढाई चौंसठ होता है। तो ये हो गया। और एच स्क्वायर में पता करना है, तो एच बराबर कितना होगा, एच बराबर ये सौ हो जाएगा और स्क्वायर जब इधर आएगा तो रूट हो जाएगा। ठीक है, स्क्वायर जब इधर आएगा तो रूट हो जाएगा। ठीक है, तो जब रूट हो जाएगा तो इस कितना हो जाएगा, टेन, यह टेन सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। तो देखते हैं अपने रीजनिंग के क्वेश्चंस को। बी ए सोशल में दो क्वेश्चन मैथमेटिक्स से पूछे गए थे। ठीक है, तो देखते हैं अगले क्वेश्चन को। रीजनिंग का क्वेश्चन है four eight nine twenty seven sixteen sixty four. देखिए दो दूनी चार है, फिर दो का दो, एक बार दो का दो बार स्क्वायर है, फिर दो का क्यूब है, ठीक है, दो का क्यूब आठ होता है, फिर तीन का स्क्वायर तीन तरीके नौ, तीन का क्यूब सत्ताईस हो गया, फिर चार का स्क्वायर है, फिर चार का क्यूब है, इसी तरह पाँच का स्क्वायर पहले होगा, ठीक है, पच्चीस, तो पच्चीस हो जाएगा आपका सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन क्या है कि जिस तरह तीन चार यानी चौंतीस बारह से संबंधित है, उसी प्रकार उनसठ संबंधित है किससे, ठीक है। तो तीन चौंतीस चार चौंतीस और बारह से, ठीक है, तो तीन चौक के बारह, ठीक है, ऐसे दिया हुआ है, तीन इंटू फोर करेंगे तो बारह आ गया, चौंतीस हो गया, और इसी तरह पाँच नौ का कितना होगा, पाँच नौ पैंतालीस, ठीक है, तो आपका पैंतालीस ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एक घड़ी में पंद्रह बजे हैं, ठीक है, एक घड़ी में पंद्रह बजे हैं यानी तीन बजे हैं। यदि घंटे वाली सुई को घड़ी की चाल की दिशा में, घड़ी की चाल की दिशा में ऐसे ऐसे घूमती है तो 135 डिग्री घुमा दिया जाए तो क्या समय होगा। देखिए ये आपकी घड़ी होती है, ठीक, घड़ी होती है, इसमें कितना बज रहा है, पंद्रह बज रहा है, यानी या वहाँ यहाँ बज रहा है, ठीक है, और 135 डिग्री इसको घुमाना है, ठीक, तो ये नब्बे डिग्री हो जाता है, ये यहाँ पे नब्बे डिग्री हो जाएगा। पैंतीस, एक सौ पैंतीस को हम क्या लिख सकते हैं, एक सौ पैंतीस बराबर नब्बे प्लस पैंतालीस लिख सकते हैं, ठीक है, नब्बे डिग्री प्लस पैंतालीस डिग्री, तो ये तीन और यहाँ पे आपका ये पंद्रह है तो यहाँ पर अट्ठारह हो जाएगा, और यहाँ पे पैंतालीस डिग्री और ले जाएंगे तो अट्ठारह के उन्नीस, साढ़े उन्नीस हो जाएगा, ठीक है, साढ़े उन्नीस, ठीक है, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, साढ़े उन्नीस बजेगा, ठीक है। ऑप्शन इसलिए नहीं लिखे क्योंकि ऑप्शन पेपर में गलत दिया हुआ था, दो हज़ार ग्यारह में काफ़ी क्वेश्चंस के ऑप्शन गलत हुए थे। तो देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन सोशल, सोशल के पेपर में पूछा गया था। दो चौथा क्वेश्चन है, मार्च को ओ सी टी ई जे लिखा हुआ है तो रिटर्न को क्या लिखा जाएगा, ठीक है। तो रिटर्न को देखिए यम एन ओ, ठीक है, एक अक्षर का गैप है, M N O A B C R R S T, ठीक है, C D E H I J, ठीक है, एक एक का गैप है, तो ऐसे ही इसका आर का हो जाएगा आर एस टी, ठीक है, तो आर एस टी हो गया, ई एफ जी, ठीक है, D E F G, G हो गया, तो टी यू वी, ठीक है, वी हो जाएगा, तो यू वी डब्ल्यू, यहाँ पर डब्ल्यू हो जाएगा। ऑप्शन में गलत क्या दिया हुआ था, यहाँ पर एक्स दे दिया हुआ था, ठीक है, ऑप्शन इस, इसका भी गलत था। तो यू वी डब्ल्यू हो गया, आर एस टी हो जाएगा और N M N O P, N O P, P यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, पी हो जाएगा। तो आपका T G V W T और पी ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इतने का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो मल्टीप्लाई ये तो बहुत ही आसान है, ज़ीरो दिया हुआ है तो आपका ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, तो ये भी हो गया। तो आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है one four nine sixteen twenty five. तो देखिए वन और फोर के बीच में थ्री का गैप है, ठीक, वन प्लस थ्री फोर हो गया। और फोर नाइन के बीच में कितना गैप है, फोर नाइन के बीच में पाँच का गैप है, ठीक। और नाइन सिक्सटीन के बीच में कितना गैप है, नाइन का गैप है, ठीक, नाइन का गैप है, नौ सात सोलह सेवन का गैप है, ठीक है। तो तीन पाँच सात यानी दो दो प्लस होते जा रहा है, ठीक। तो यहाँ पर नौ का गैप है और यहाँ पर कितना होगा, ग्यारह का गैप होगा, तो पच्चीस ग्यारह कितना हो जाएगा, छत्तीस, आपका ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो, कमेंट, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और जल्दी ही हम अगले वीडियो को लाएंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, see you again.